हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेश और आप देख रहे हैं आपका अर्जन infomasti, जिसका हमें बहुत दिनों से इंतज़ार था वो आ गया। हाई स्कूल सत्र 2020 से 21 blueprint of question paper Hindi, यह है class 10th के लिए, class 10th के लिए और क्लास ट्वेल्थ के लिए, दोनों के लिए ही blue print जारी कर दिया गया है mp board के अंदर, वो भी नया वाला 2020 और 21 के लिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आप यहाँ देख सकते हो, पहले है हिंदी विशिष्ट, हिंदी विशिष्ट कक्षा 10वीं विषय है हिंदी विशिष्ट के लिए। टोटल मार्क्स आपका 100 मार्क्स का होगा और समय आपका 3 घंटे का होगा। ठीक है जी, आप इकाई 1 के अंदर देख सकते हैं, पद सही ये पूरा स्क्रीनशॉट ले लेना आप ये। ठीक है, जो पहली इकाई है वो है 24 मार्क्स की, मैं थोड़ा नीचे कर देता हूँ। ये जो पहली इकाई है वो है 24 मार्क्स की। ठीक है, यहाँ आप स्क्रीनशॉट ले लेना इसका। ठीक है, और जो दूसरी इकाई है, जो इकाई दूसरी है वो है 31 मार्क्स की, स्क्रीनशॉट ले लेना। अब आते हैं इकाई थर्ड के अंदर। इकाई थर्ड के अंदर जो इकाई थर्ड है वो 35 मार्क्स की है। ठीक है, थोड़ा नीचे आ जाते हैं, स्क्रीनशॉट ले लो ये। इसमें लिखा हुआ है 5 प्रश्नों में से कोई 3 प्रश्न हल करना अनिवार्य है, प्रश्न 6 में से कोई 4 प्रश्न करना अनिवार्य है। लगभग 75 से 100 शब्दों में करने पड़ेंगे 3 अंक के आंसर, और जो 4 अंक वाले आंसर होंगे वो लगभग 120 से 150 के बीच में करने पड़ेंगे हमें। ठीक है, और 30% ऑब्जेक्टिव होगा, 30% सब्जेक्टिव होगा और फोर्टी, फोर्टी परसेंट एनालिटिकल होगा। ठीक है, हमें लिखना पड़ेगा अच्छे से। क्लियर, ये हुआ हिंदी का। अब आगे आ जाते हैं, ये अब सामान्य हिंदी का, class 10th सामान्य हिंदी जनरल हिंदी के लिए। ठीक है, टोटल है 100 मार्क्स और 3 घंटे का पेपर होगा। इसके लिए भी जो इकाई फर्स्ट है आपका वो 34 मार्क्स की, दस एक अंक के 10 प्रश्न, 3 अंक वाले 4 प्रश्न और 4 अंक वाले 3 प्रश्न। ठीक है जी, थोड़ा नीचे आ जाते हैं। इकाई दूसरा है अपना 31 मार्क्स का। ठीक है, और नीचे आ जाते हैं, थर्ड इकाई है हमारा थर्टी फाइव मार्क्स का, ठीक है जी। अब अंग्रेजी के ऊपर बात करते हैं, अंग्रेजी विशिष्ट, इंग्लिश विशिष्ट के ऊपर बात करेंगे, जो है class 10th के ऊपर, ठीक है जी। यह अंक टोटल 100 मार्क्स का होगा और 3 घंटे का पेपर होगा, ठीक है। और ये हाई स्कूल 2020 से 21 वाला है blue print क्वेश्चन पेपर, ठीक है जी। अभी देख सकते हो lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5, ठीक है। ये, ये चार पांचों लेसन और ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव और एनालिटिक, इन सबको जो पहली इकाई में आएगा वो 31 मार्क्स का आएगा। थोड़ा ऊपर आ जाते हैं, lesson six, lesson six, seven, eight, nine, tenth, twelfth और ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव और एनालिटिक, इन सबको मिला के 31 मार्क्स का आएगा यूनिट 2, ठीक है। अब आगे देखते हैं थोड़ा सा ऊपर, यूनिट थर्ड के ऊपर बात करेंगे, जिसमें हमारा लेसन 13, 14, 18, 20 और 21, ये सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव सब होंगे इसके अंदर, और वो 38 मार्क्स का आएगा, जिससे मिला के टोटल 100 मार्क्स का बनेगा, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हो जो भी 3 नंबर के क्वेश्चन होंगे वो 70 से 100 के बीच में मार्क्स शब्दों में लिखने, और जो 120 और 150 के शब्दों में लिखने वो 4 अंकों के क्वेश्चन होंगे, और 5 प्रश्नों में से 3 प्रश्न अनिवार्य होगा और 6 में से 4 प्रश्न अनिवार्य होगा। क्लियर। अब आगे चलते हैं जनरल इंग्लिश के बारे में, सामान्य इंग्लिश के बारे में। कक्षा 10 भी सामान्य इंग्लिश टोटल 100 मार्क्स का होगा और 3 घंटे का पेपर होगा। हाई स्कूल सत्र है, ठीक है, 2020 से 21 blue print क्वेश्चन पेपर, ठीक है जी। अब यहाँ देख सकते हो पहला lesson, lesson 1 2 3 4, subjective, objective analytic, ये सभी मिला के 31 मार्क्स का। यूनिट सेकंड में 6 7 8 11, 31 मार्क्स का। आगे आ जाते हैं यूनिट थर्ड, बारह तेरह, बारह forty, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, subjective objective thirty eight marks, total 100 marks का है और इसमें भी सेम ही है, ठीक है जी। अब आते हैं संस्कृत के ऊपर, ये हमारा संस्कृत के ऊपर है, क्लास 10वीं टोटल 100 मार्क्स का 3 घंटे का पेपर है। जो पहला इकाई है वो है अपना 30 मार्क्स की, ठीक है, 30% एक एक नंबर के होंगे, ठीक है। आगे जो दूसरी इकाई है वो है 30 मार्क्स की, ठीक है, इसमें लिखा है 15 प्रश्न में से 10 प्रश्न हल करना, 15 में से कोई भी 10 प्रश्न हल करना पड़ेगा, ओके। और जो थर्ड इकाई है वो 4 अंक के प्रश्न के होंगे, 40, 15 प्रश्नों में से कोई 10 अंक, 10 प्रश्न सॉल्व करने होंगे, टोटल 100 मार्क्स का होगा, ठीक है। वही सेम चीज़ है, 75 से 100 और 120 से 150 शब्दों में आंसर देना है मुझे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, संस्कृत सामान्य वाले की देख लेते हैं, जिनके पास सामान्य संस्कृत है तो वही है इकाई वन है अपना थर्टी मार्क्स का, इकाई टू है अपना थर्टी मार्क्स का, पंद्रह में से वही सात क्वेश्चन दस क्वेश्चन करने, ठीक है। और जो थर्ड इकाई है वो है अपनी चालीस मार्क्स की, ठीक है, चालीस मार्क्स की, वही पंद्रह में से दस क्वेश्चन करने और हंड्रेड टोटल मार्क्स हो गए हमारे, ठीक है। वही है सेम पचहत्तर से सौ और एक सौ बीस से डेढ़ सौ शब्दों के बीच में होना चाहिए। अब आगे आ जाते हैं, ये उर्दू है, स्क्रीनशॉट ले लो अगर कोई उर्दू पढ़ने वाला है तो, ठीक है। मराठी पढ़ने वाला तो वो भी स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है जी, स्क्रीनशॉट लेते रहें। पंजाबी है। अब आते हैं विज्ञान के ऊपर, जो मेन सब्जेक्ट के ऊपर blue print के ऊपर बात करते हैं, विज्ञान के ऊपर। विज्ञान हाई स्कूल सन 2020 से 21 blue print क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो ये है दसवीं क्लास का विज्ञान का पेपर, जो कि अंक होगा सत्तर मार्क्स का। टोटल कितने मार्क्स का होगा? सत्तर मार्क्स का, और तीन घंटे का पेपर होगा अपना, ठीक है जी। आप यहाँ देख सकते हो जो पहली इकाई के अंदर है वो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, टोटल पांच चैप्टर आएंगे। रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, अम्ल, क्षारक एवं लवण, धातु एवं अधातु, कार्बन और उनके यौगिक तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण। ये टोटल ये पांच चैप्टर मिला के आपका ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का होगा चैप्टर, ठीक है। एक अंक के आठ क्वेश्चन, तीन अंक वाले दो क्वेश्चन, चार अंक वाले तीन क्वेश्चन होंगे, ठीक है जी। अब आ जाते हैं दूसरी इकाई के अंदर, जिसके अंदर आएगा जैव प्रक्रम, नियंत्रण एवं समन्वय, ठीक है। सात सातवां चैप्टर जीव जनन कैसे कर, कैसे अनुवांशिकता वाला आएगा, प्रकाश का परावर्तन आएगा, ठीक है। ये टोटल जो दूसरी इकाई वो ट्वेंटी नाइन मार्क्स की है। और जो थर्ड इकाई बची अपनी, मानव नेत्र एवं रंगीन रंग बिरंगा संसार, दूसरा विद्युत, तीसरा विद्युत धारा, हमारा पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, ये हमारा ट्वेंटी फाइव मार्क्स का है। तो टोटल एटी मार्क्स बनता है, बट यहाँ सेवेंटी मार्क्स होना चाहिए बिकॉज ऑफ थर्टी मार्क्स का हमारा कोई प्रैक्टिकल होगा, ठीक है। वही सेम है, पचहत्तर से एक सौ बीस, सौ और एक सौ बीस से डेढ़ सौ शब्दों के बीच में करना है, और पाँच प्रश्न में से कोई तीन प्रश्न करना अनिवार्य है, और छः में से कोई चार प्रश्न करना अनिवार्य है, ठीक है जी। स्क्रीनशॉट लेते रहें आप, वेरी इंपॉर्टेंट है साइंस का, साइंस और मैथ के लिए अच्छे से देख लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, चैप्टर बाय चैप्टर।
अब आते हैं सामाजिक विज्ञान के ऊपर, सामाजिक विज्ञान का blue print, ठीक है जी। इसमें क्या करना, इसमें आप देख सकते हो कि क्लास दसवीं का सामाजिक विज्ञान अंक है हंड्रेड और समय है तीन घंटे का पेपर है, ठीक है। यह है दो हज़ार बीस से इक्कीस वाला जो नया लेटेस्ट वाला आया है, ठीक है जी। अब यहाँ देख सकते हो इकाई वन, पहले इकाई वन के ऊपर बात करते हैं। भारत के संसाधन पहला, भारत के संसाधन दूसरा, प्राकृतिक आपदा एवं आपदा प्रबंध तीसरा, मानचित्र पठन एवं अंकन, ठीक है। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम और भारत में राष्ट्रीय जागृति एवं रा संगठन। ये टोटल जितने भी छः हैं चैप्टर, ये टोटल फोर्टी फाइव मार्क्स के चैप्टर्स हैं। एक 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 नंबर वाले दस प्रश्न आएंगे, तीन तीन नंबर वाले पाँच प्रश्न आएंगे और चार अंकों वाले पाँच प्रश्न आएंगे। तो टोटल फोर्टी फाइव मार्क्स का ये होगा। अब आगे आते हैं इकाई सेकंड में, स्क्रीनशॉट लेते रहें आप। स्वतंत्रता आंदोलन वाला, स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान, भारतीय संविधान और भारतीय प्रजातंत्र की कार्य प्रणाली, ठीक है। ये टोटल है twenty one, thirty one marks का, ठीक है जी। देखते हैं, स्क्रीनशॉट लेते जाएं, ठीक है। अब आगे आते हैं इकाई थर्ड, जो इकाई थर्ड है वो है ट्वेंटी फोर मार्क्स का। जो टोटल बनेगा हमारा वो बनेगा हंड्रेड, ठीक है, ध्यान से रखना। अब आगे आ जाते हैं थोड़ा सा, वही है कि हमें पचहत्तर से हंड्रेड के बीच में आंसर को देना और एक सौ बीस में से डेढ़ सौ शब्दों के बीच में आंसर देना है। वही थर्टी परसेंट आप, आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा, थर्टी परसेंट सब्जेक्टिव रहेगा और फोर्टी परसेंट आपका ये एनालिटिकल होगा, मतलब हमें लिखना पड़ेगा अच्छे से। और पाँच में से तीन क्वेश्चन करना अनिवार्य है और छः में से चार क्वेश्चन करना अनिवार्य है। ये आप स्क्रीनशॉट ले लेना अच्छे से, ठीक है जी, अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो। सामाजिक विज्ञान का टेंथ क्लास, ठीक है जी, थोड़ा बड़ा कर देता हूँ मैं, ठीक है जी। अब आते हैं मेन पे, मैथमेटिक्स पे, ठीक है जी। तो आप देख सकते हो यह है हाई स्कूल सन 2020 से 21 blue print क्वेश्चन पेपर, विषय है गणित, ठीक है। ये लेटेस्ट वाला blue print है जो कि अभी आया है और mp board ने ही जारी करा है ये। यह कक्षा टेंथ के लिए, विषय है गणित हमारा। और टोटल जो मार्क्स होने वाला है मैथ के अंदर वो होने वाला है हंड्रेड। और जो घंटा में तीन घंटे मिलेंगे आपको, जो टाइम मिलने वाला है वो मिलने वाला है थ्री आवर, तीन घंटे का टाइम मिलने वाला है आपको पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो देखो टाइम है अपना वही और क्वेश्चंस होंगे थोड़े से ज़्यादा, तो हमें अच्छे से मेहनत करनी पड़ेगी। तो स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ देख सकते हो पहला इकाई जो इकाई वन है, मैं थोड़ा कर देता हूँ, जो इकाई वन है उसमें वास्तविक संख्या है, बहुपद है और दो चर वाले रेखिक समीकरण है, द्विघात समीकरण है, समांतर श्रेणी है। जो पहली इकाई है वो हमारी है थर्टी फाइव मार्क्स की।
दस क्वेश्चन आएंगे आपके एक एक नंबर के, तीन क्वेश्चन आएंगे तीन तीन नंबर के और चार क्वेश्चन आएंगे चार चार नंबर के। ये इन टोटल को टोटल कर देता हूँ तो आपका टोटल बैठेगा थर्टी फाइव मार्क्स। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन यूनिट सेकंड पे। यूनिट सेकंड में आप देख सकते हो त्रिभुज लिखा हुआ है, निर्देशांक ज्यामिति, त्रिकोणमिति, त्रिकोणमिति के कुछ अनुपयोग और वृत्त। इन चारों चैप्टर, पांचों चैप्टर को मिला के टोटली थर्टी वन मार्क्स बनेगा। वही दस परसेंट, तीन और तीन, चार नंबर के तीन, तीन नंबर के तीन और एक नंबर के दस। ठीक है जी, थोड़ा ऊपर आ जाते हैं। अब आता है यूनिट थर्ड, तीसरी इकाई के अंदर, उसमें रचनाएं आ जाएंगी, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल आ जाएंगे, पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं और आयतन आ जाएंगे, सांख्यिकी आ जाएगा और प्रायिकता आ जाएगा। तो टोटल ये पांच चैप्टर मिला के थर्टी फोर मार्क्स का बनेगा। वही है दस चार तीन। ठीक है, और ये टोटल जो मार्क्स होंगे वो हंड्रेड मार्क्स का होगा आपका पेपर, और टाइम आपको पता ही है थ्री आवर। ठीक है, थोड़ा नीचे आ जाते हैं। अब यहाँ देख सकते हो, अब यहाँ देख सकते हो जहाँ लिखा हुआ है कि जो थर्टी परसेंट जो सिलेबस है आपका वो ऑब्जेक्टिव होने वाला है और थर्टी परसेंट आपका सब्जेक्टिव होने वाला है और जो फोर्टी परसेंट है वो एनालिटिक हो, होने वाला है। ठीक है, मतलब अच्छे से करना पड़ेगा आपको। एक एक नंबर के आएंगे थर्टी परसेंट में से, तीन तीन नंबर के सब्जेक्टिव होंगे और चार नंबर के एनालिटिकल होंगे। क्लियर, पाँच में से कोई भी तीन क्वेश्चन करना अनिवार्य होगा और छः में से कोई चार क्वेश्चन करना अनिवार्य होगा। ठीक है जी, आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना। Thank you for watching info Masti YouTube channel. Bye, take care.